कितना सब्जी सुबह बनता है, कितना शाम को?
सुबह बीस किलो, शाम का पंद्रह किलो।
हाँ हाँ।
ये हम
आटा आटा कितना बनता है रोटी?
आटा बना चालीस किलो।
हाँ, चालीस किलो। दूध कितना उबाला जाता है?
अब दूध तो दूध कसा आवे मगर तीस तीस किलो दूध आवे।
हाँ, थोड़ा करती है आपसे?
नहीं मौज करा बींदनिया, मौज करा बींदनिया सासुआ खाना बनाती है,
हाँ हाँ, मौज करती है। हाँ, अच्छा, मतलब सास खाना बनाती है और बहू लोग मौज करती है।
मौज करती है।
हाँ, तो इसमें झगड़ा नहीं होता? आप लोग नहीं कहते हैं कि मैं नहीं लोग रहते हैं, एक लोग, दो लोग, पांच लोग या दस लोग। अगर हम कहें कि राजस्थान का एक ऐसा परिवार है जहां पे एक सौ पचासी लोग एक साथ रहते हैं।
हाँ,
और खाना कैसे बनता है, वो खाना बनने का भी हम आपको दिखाते हैं कि उन लोग का डेली का रूटीन कैसा है और डेली सुबह और शाम को कैसे खाना बनता है। ये लकड़ी का लकड़ी का से खाना बनता है और ये मिट्टी का चूल्हा है और लगभग लगभग जो इसमें बर्तन आपको दिखेंगे लगभग लगभग मिट्टी के बर्तन है। ये दादी है जो इस घर के सबसे श्रेष्ठ है और ये दादी जो है ये डेली जो है आटा और आटा और सब्जी बाकी बहुओं को ये दे देती हैं ताकि बाकी बहू जो है खाना बनाए। चलिए हम इनसे बात करते हैं कि कितना सब्जी सुबह और कितना सब्जी शाम को, कितना सब्जी सुबह बनता है, कितना शाम को।
सुबह बीस किलो, शाम का पंद्रह किलो।
हाँ हाँ।
ये हम
आटा आटा कितना बनता है रोटी?
आटा बना चालीस किलो।
हाँ, चालीस किलो। दूध कितना उबाला जाता है?
अब दूध तो दूध कसा आवे मगर तीस तीस किलो दूध आवे।
हाँ, सब दूध अपने गाय और भैंस देती है।
अपने है घर में ये
हाँ, अच्छा दादी, आप कितना रोटी बना देती हैं डेली?
हम बनावा रोटी खा जाए थे वो बनवा लाएगी।
हाँ, अच्छा, डेली आप बनाती हैं?
हाँ, डेली रोज शाम सुबह।
आप ही बनाती हैं? कितनी बहू है आपकी?
बहू है अपने तीन।
झगड़ा वगड़ा करती है आपसे?
नहीं मौज करा बींदनिया, मौज करा बींदनिया सासुआ खाना बनाती है,
हाँ हाँ, मौज करती है। हाँ, अच्छा, मतलब सास खाना बनाती है और बहू लोग मौज करती है।
मौज करती है।
हाँ, तो इसमें झगड़ा नहीं होता? आप लोग नहीं कहते हैं कि मैं नहीं बनाऊंगी तुम बनाओ?
आ बेटी एक बूता दानो आ सब्जी काट रही सुबह की थी।
हाँ, ये बेटी है आपकी?
हाँ बहू, हाँ
अच्छा, बहू है। देखिए, हमारे यहाँ होता यह है कि बहुएं काम करती है और सास लोग बैठ के सीरियल देखती है, ऐसा होता है, सभी लोग नहीं करते हैं, ऐसा होता है। लेकिन इस घर के कल्चर में जब आइएगा तो यहाँ दादी जैसे बता रही थी कि बहुएं मौज करती है और हम लोग खाना बनाते हैं सुबह शाम।
हाँ सुबह शाम।
वो लोग से डिमांड नहीं करते हैं कि तुम भी बनाओ।
नहीं सुबह का चार बजे उठ डानो।
हाँ, आप
हाँ वो चूल्हो जलानो
अच्छा, चार बजे ही से चूल्हा जलना लगता है।
हो बाहर जल गयो चार बजे।
हम्म, हाँ
जो सब्जी बन रही, अब मक्की की गट घाट बन गई।
हाँ,
अब रोटी बनानी ना।
सब लकड़ी से ही बनता है, गैस से नहीं बनता है।
हाँ सब नहीं, अब मैं गैस पर बनावेगा ना, गैस पर तो चाय बना लिया और बयान हो तो सब्जी भी बना लिया, दूसर यही बना रही।
हाँ हाँ, तो ठंडी के दिन में तो बहुत मजा आता होगा लकड़ी से।
हाँ हाँ, ठंडी में तो सी नहीं लगता है, है ना, सर्दी नहीं लगता है।
हाँ हाँ, सर्दी नहीं लगता है। हाँ हाँ।
और
बाकी आप देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से कि यहाँ जो है तेरह चूल्हा एक साथ चल रहा है और तेरह चूल्हे में जो है खाना बन रहा है। ये दादी जो है, हाँ
ले ते, ते बात करो और मैं सुनियो आटो चाल दूं गो।
हाँ ठीक है, आप आटा सानिए।
हाँ।
बाकी दादी जो है आटा सानने जा रही है और ये जैसे बता रही है कि हम जो है आटा सानते हैं, रोटी बनाते हैं, बाकी सब हम काम करते हैं। दादी का उम्र कितना होगा? कितना है? दादी साठ साल की है और साठ साल की उम्र में पूरा खाना जो है अपने से बनाती है।